In 1947 there was a war and I went into my first depression in 19 uh, 20,002 जब मेरा breakup हुआ। I was in true love. तो ट्रू लव के बाद सीन ऐसा हो गया कि मैं गया एक फ्रेशर्स पार्टी में। मेरे को पहली बात समझ में नहीं आता ऐसी पार्टीज रखते क्या कोई। और मैं ना ऑलमोस्ट कॉलेज सेकेंड ईयर तक मैंने कभी दारू नहीं पिया था और ना ही कभी नारियल फोड़ा था। I was a cute innocent virgin guy जिसने कोई भी गलत हैबिट नहीं पाला है, ठीक है, कोई भी। तो I was very proud. तो सीन क्या हो गया कि तभी मेरा हो गया breakup and I was called to a freshers party बोल के कि वहाँ पे सीनियर्स लोग रहेंगे एकदम सेक्सी सेक्सी, जूनियर्स लोग रहेंगे एकदम सेक्सी सेक्सी। तो मैंने बोला कि मैं भी तो हूँ ना एकदम सेक्सी सेक्सी, ऐसा करके मैंने फिर एंट्री लिया मेरे दो दोस्तों को एंट्री फीस भर के। तो हम लोग गए, तो वहाँ पे मैंने देखा कि जिससे मेरा breakup हो गया है वो और मेरा जो फ्रेंड है वो लोग आराम से डांस कर रहे हैं and they are looking very happy, जिससे कि मैं हुई है नहीं। Your ex boyfriend and your friend is standing there, थोड़ा हाई हेलो कुछ तो। तो बाद में my ex girlfriend was dancing, she was happy. फिर वहाँ पे वो आराम से बैठ के व्हाट्सएप व्हाट्सएप सब चालू था। So I went into the great depression, the एकदम बॉटम मैंने हिट किया। तब एक लड़की वाज लाइक, अरे Mithun Nayak from S I S English college, multimedium multipurpose, the famous guy. तो मैंने उसको नज़र से नज़र मिला के बोला यस। तो she is like oh I think I love you. मैंने नज़र पे नज़र मिला के बोला यस। तो फिर वो लड़की नारियल फोड़ती थी, तो उसने मेरा हाथ पकड़ा। तब जैसे मेरा हाथ ऐसा पकड़ा ना उसने, ऐसा मेरा आँखें सीधा ऊपर गया ऐसा टड़ाक, जो मतलब वो अलग फीलिंग रहता क्योंकि I was in college. तो आंखें ऊपर गई तो I was I lost my consciousness. तो वो कॉन्शियसनेस में जब भी गया ना मैं, तब वो मेरे को एक ऐसे रूम में गए जहाँ पे सभी नारियल फोड़ रहे। There was a gang bang of नारियल, left right central back all नारियल। तो फिर वो मेरे मुंह के पास आके उसने दिया नारियल, दिया नारियल। तो that's how I started my own नारियल। So much shit, excuse me, ये सच है भाई। तो that was when I went to a freshers party, I started नारियल, I started drinking and yes. और फिर वो लड़की आई नहीं वापस कभी। माइनस फिफ्टी क्यों लिख रहे हो तुम लोग, कितने जेलस हो बे।
Anything in your life that you regret and your 2021 goals? Anything in my life that I regret? Regret. Regret regret तो शायद एक ही चीज़ का है कि इतना हॉट एंड हैंडसम क्यों बना है, लेकिन अपार्ट फ्रॉम that मेरे को नहीं लगता किसी को भी रिग्रेट लाइफ में रहना चाहिए, क्योंकि कुछ ना कुछ गलती से कुछ सीखते हो तो कुछ पॉइंट नहीं है रिग्रेट पालने का। और तुम लोग जितना रिग्रेट सब लेके बैठोगे तुम लोग उतना ही डीप सोचोगे और उतना ही तुम लोग बीटी में रहोगे। तो उससे अच्छा कुछ गलती किया भी रहेगा, किसने धोखा दिया भी रहेगा, कुछ गलत हुआ भी रहेगा जिसे तुम लोग ने नहीं एक्सपेक्ट किया, सिंपल एक्सपेक्ट करना बंद कर दो, नो रिग्रेट्स, सिंपल। तो रिग्रेट्स तो है नहीं।
Oh yeah.